हमारे साथ में senior advocate doctor AP Singh हैं। सर, seema haider को लेकर आपने राष्ट्रपति से अर्जी दाखिल की है कि नागरिकता भारतीय मिले,
हमने जो याचिका लगाई है देश की महामहिम राष्ट्रपति जी का, seema Meena, वाइफ ऑफ sachin Meena, चार साल पहले जब seema haider थी और जब तलाक दिया गया था तो हैदर ने कि ये दूसरी बीवी थी, सेकंड, इनकी पहली शादी थी, निकाह था। पहली बीवी से जो बच्चे थे उनको तो वो अपने साथ रख रहा है अभी भी, दूसरी बीवी के चारों बच्चों को छोड़ रखा है, तलाक दे रखा है। एक बात क्लियर कर दूं, अब तीसरी बीवी उनके साथ रह रही है। इसने तलाक जब दे दिया चार साल पहले, उसके बाद यह भी प्रयास किया सीमा ने कि इन बच्चों को तो अपने साथ रख लो, बच्चों के तो पिता का सहारा मिल जाएगा, क्योंकि दो हज़ार बाईस तक सीमा के पिता जीवित रहे। दो हज़ार बाईस पिछले साल उनकी मौत हो गई, उसके बाद बेसहारा हो गई, असहाय हो गई, और महिला है, चार बच्चों की मां है, तीन बेटियां हैं, एक बेटा है। सोचिए, और Pakistan जैसी धरती से आना, जहां महिला को आपने देखा कई बार महिलाएं कहती हैं कि पायदान समझा जाता है, उसको ऐसी इस तरह से बातें हैं। तो ये जो है ये तो भारत में है। माननीय मोदी जी ने जो ट्रिपल तलाक वाला और माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने ये काम किया, तो महिलाएं इस देश की सुरक्षित भी हैं, संरक्षित भी महसूस करती।
लेकिन ये कहां तक सही है कि जिस महिला को लेकर तमाम सुरक्षा एजेंसियां उनको शक है कि सिक्योरिटी को लेकर कुछ गड़बड़ी हो सकती है इस महिला के जरिए, अब उसको भारतीय नागरिकता कैसे दी जा सकती है?
इस देश में अदनान सामी को भारतीय नागरिकता मिली, आज भी अक्षय कुमार कनाडियन नागरिक हैं, दीपिका पादुकोण भारत की नागरिक नहीं है, रह रही है ना देश में। और ये तो नामी गिरामी नाम हो गए। अब आप आइए पचहत्तर साल उन्नीस सौ अड़तालीस सिटीजनशिप एक्ट के बाद की बात करिए, इस देश में हजारों पाकिस्तानी, बांग्लादेशी, अफगानिस्तान के, अगर हिंदू मुस्लिम की बात कहें, करना नहीं चाहता मैं, लेकिन वो भी उनको नागरिकता इस देश के सिस्टम से मिली है। और वो तो उसने अपना धर्म परिवर्तन किया, नेपाल में आके हिंदू धर्म ग्रहण किया, हिंदू धर्म से प्रभावित थी, भारत देश से प्रभावित थी, भारत सरकार से प्रभावित थी, क्योंकि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नाम आंदोलन मूवमेंट भारत में ही है। सबका साथ सबका विकास, सबके साथ विश्वास और सबके साथ न्याय भारत के ही प्रधानमंत्री बोलते हैं।
लेकिन, लेकिन अगर सचिन की जगह पर कोई मुस्लिम शख्स होता और सीमा साथ में आती, धर्म परिवर्तन करके या सीमा धर्म परिवर्तन नहीं भी करती, तो क्या उसके लिए भी आप इसी तरीके से मुखालफत करते?
सचिन और नहीं, साहिल और साक्षी का क्या एंगल था? कभी कोई बोला क्या? साक्षी के पिता या किसी चैनल ने कोई धर्म का एंगल रखा? साहिल जेल में है, क्या साहिल के परिवार के साथ किसी ने बोला? नहीं बोला।
बत्तीस टुकड़े करने वाली, आपने वो देखा दृश्य, मुंबई की लड़की आती है। हमारे यहाँ धर्म के एंगल की बात नहीं है, प्यार की बात है। यहाँ शीरीं फरहाद, लैला मजनू, हीर रांझा का इतिहास रहा है। क्या धर्म की बात है? अभी पिछले दिनों 2022 की बात है, बिहार की आरती यादव, अररिया की आरती यादव और छोटू यादव की प्रेम कहानी सबने देखी। तो अगर 2023 में सीमा और सचिन की इस प्रेम कहानी को आगे मिलता है सहारा, तो क्या बुराई। अब लोग तो ये भी कहते हैं ये चार बच्चे इसके नहीं हैं।
उम्र को लेकर भी तो सवाल खड़े हो रहे हैं।
उम्र को लेके भी सवाल।
हाँ।
देखिए, महिलाओं की आदत उम्र के बारे में तो मैं कह दूं, मुझे बहुत अच्छा अनुभव है, महिलाएं अपनी उम्र कभी सीधी सही नहीं बताती।
हाँ।
ये तो पुरुष है जो अपनी उम्र बताता रहता है।
लेकिन सात आठ साल, सात आठ साल छोटी बता रही है।
सात आठ साल हम आपको, हम आपको देश के ऐसे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का बता देते हैं जो 2014 में चुनाव लड़ा और 2019 में दोबारा चुनाव लड़ा, और जो उम्र भरी गई एफिडेविट में तो 2014 वाली 19 में भरी गई। पांच साल का गैप, पांच साल ही बीते और पांच साल का गैप। तो महिला, और वो भी महिला, तो महिलाओं के साथ ये बात हो जाती है, ऐसा हो जाता है, ये कोई बड़ी समस्या की बात नहीं। हाँ, मैं मानता हूं उसके आने का रास्ते का तरीका थोड़ा गलत था। वो नेपाल में उसका विवाह हुआ हिंदू रीति रिवाज से, उसके बाद वो भारत की बहू बनी। तो नेपाल और भारत का रोटी और बेटी का रिश्ता है, वो पासपोर्ट वीजा लगता नहीं है, उसे आ गई भारत में, अब भारत में रह रही। आते ही उसने डीएम बुलंदशहर को एप्लीकेशन मूव की, मैरिज रजिस्ट्रेशन के लिए की, साथ में सिटीजनशिप प्राप्त करने के लिए एप्लीकेशन थी, उसने दिया, किया लीगल। उसी समय पुलिस एक्शन हुआ, एफआईआर दर्ज हुई। एफआईआर दर्ज होती है सिक्सटीन फोर्टीन फॉरेनर एक्ट में होती है, वन ट्वेंटी वी में दर्ज होती है। उसको पुलिस कस्टडी में भेजा गया, उसको जुडिशियल कस्टडी में जेल भेजा गया। उसके बाद ऑनरेबल कोर्ट उसे बेल देती है, केवल सीमा को नहीं, सचिन को भी बेल देती है, उसके ससुर को भी बेल देती है।
लेकिन आप मानते नहीं, आप नहीं मानते हैं कि इस तरीके से ट्रेंड बन जाएगा कि कोई भी पाकिस्तानी आएगा और इसके बाद चला आएगा?
ट्रेन तो साहब पचहत्तर साल आजादी के हो गए, क्या पाकिस्तान से गोलियां नहीं आती? क्या पाकिस्तान से आतंकवादी नहीं आते? क्या पाकिस्तान से स्मैक, गांजा, चरस, अफीम नहीं आती है? क्या पाकिस्तान से नकली करेंसी नहीं आती है? बताएं, आप मना करें। क्या पाकिस्तान से कांधार कांड के सब
लेकिन उस पर कार्रवाई तो होती है सरकार की तरफ से।
कार्रवाई होती है?
हाँ।
अब बताता हूं, पाकिस्तान से आए हुए आतंकवादी कंधार कांड हुआ था। आईसी आठ सौ तेरह से मैं नेपाल से आया था, वही विमान काबुल के लिए चला था, हाईजैक हुआ। इस देश की सबसे सुरक्षित जेल जहां आतंकवादी बंद थे, उन आतंकवादियों को छुड़ाया गया, छुड़ा के कांधार में ले जाके छोड़ा गया, और वही आतंकवादी आपके लिए नासूर बने छब्बीस ग्यारह और संसद हमले के मास्टरमाइंड रहे।
अच्छा, ये बताइए कि एक, एक
इस पर आप बोलिए, आप लोगों ने उनके परिवार का कभी इंटरव्यू करने का सोचा?
इस देश के गृह मंत्री मुफ्ती मोहम्मद सईद, उनकी बेटी रूबिया का अपहरण होता है, आतंकवादी छोड़े जाते हैं। आज आपको ये आतंकवादी दिख रही है, आज आपको ये साजिश करता दिख रही है।
एक चीज बताइए, नहीं, एक चीज बताइए कि पाकिस्तान से धमकियां आई, वहां पर हिंदुओं, हिंद, मंदिरों के खिलाफ वहां पे तोड़फोड़ हुई, तमाम तरीके से चेतावनी दी जा रही है। इस प्रकरण के बाद क्या चाहते हैं कि वहां पर तमाम जो हिंदू हैं उनके खिलाफ कार्रवाई हो?
आप मुझे, हाँ, अब मुझे आप देखिए, आप तो वरिष्ठ पत्रकार हैं, ग्राउंड जीरो पर रिपोर्टिंग करते हैं। क्या 75 साल में पाकिस्तान ने कोई मंदिर बना के आपको दिया है? मंदिर 75 साल में तोड़े गए हैं। क्या पाकिस्तान में किसी हिंदू महिला का विवाह करा के उन्होंने हिंदू के साथ किया है? धर्म परिवर्तन होता है, लड़कियों के साथ अपमान और प्रताड़ना होती है और मंदिरों को तोड़ा जाता है 75 साल की आजादी में। यह काम वो नहीं कर सकते, ये काम भारत कर सकता है, हिंदुस्तान कर सकता है।
यहां तक कि जो हिंदू शरणार्थी हैं पाकिस्तान से दिल्ली में आकर बसे हुए हैं, वो भी नहीं चाहते कि सीमा हैदर यहां पर रहे।
वो क्यों नहीं चाहते? जो नागरिकता हजारों लोगों को मिल गई, मैंने अपनी पिटीशन में लिखा है, हजारों लोगों को जो भारत की नागरिकता मिली है, जो पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से तक आए हैं और मुस्लिम धर्म के हैं, उनको भी नागरिकता मिली है। तो फिर जब उनको मिल सकती है तो उसको भी मिल सकती है। वो तो महिला है, उसके साथ तो 3 से 6 साल तक की बच्चियां, 3 बच्चियां और एक बच्चा है। लेकिन आप सवाल उठाते हैं उसके साड़ी पहनने पर, बिंदी लगाने पर, तुलसी की पूजा करने पर, हिंदी बोलने पर। हिंदी तो दुनिया की भाषा है।
लेकिन बातचीत का लहजा और तरीका जो है वो लगता है कि वो पाकिस्तानी नहीं है, जैसे, जैसे पूरी तरीके से ट्रेन किया गया है।
इतने भर के मेरी पिटीशन में 10 पेज भर के डॉक्यूमेंट हैं, सब डॉक्यूमेंट एटीएस को दे दिए, वेरिफिकेशन करिए। और मैंने तो अपनी पिटीशन में यहां तक लिखा है, आप सीबीआई से जांच कराइए, आप एनआईए से जांच कराइए, आप रॉ से जांच कराइए।